Hello traders, welcome back to another video. तो गाइस आज banknifty Expiry और banknifty Expiry के अंदर हम आज करने वाले हैं ऑप्शन सेलिंग गाइस, ठीक है। तो अभी अगर देखा जाए तो 51,280 के आसपास चल रहा है। तो लेट्स सी गाइस, थोड़ा सा ऊपर जाएगा, वहाँ से फिर हम वहाँ पे एक कॉल शॉर्ट करेंगे गाइस, ठीक है, क्योंकि ओवरऑल ट्रेंड जो है मार्केट का वो बेरिश है गाइस, ठीक है। तो देखते हैं एक अच्छा अगर पोजीशन देख के हम वहाँ पे चलो 318 के आसपास इसका रेजिस्टेंस है। ये वाला जोन अगर ये क्रॉस नहीं किया तो यहाँ से हम कॉल को सेल कर सकते हैं, ठीक है। Let's see guys, so 304 यहाँ पे थोड़ा बहुत रिजेक्शन आने का आना स्टार्ट कर रहा है। तो पहले हम क्या करेंगे, एक बास्केट क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। तो चलो 51,000, जस्ट अ सेकेंड, पहले क्रिएट कर लेता हूँ। ओके, तो 51,500 का कॉल हम यहाँ पर सेल कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो बाई कर रहे हैं उसको मार्जिन ऐड करने के लिए 53,000 का कॉल ऑप्शन गाइस, ठीक है, जिसके लिए हमारा जो यहाँ पर कैपिटल रिक्वायरमेंट हो रहा है वो 36,000 का। तो चलो गाइज यहाँ पे हम ऑर्डर को प्लेस कर देते हैं, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, पहले चार्ट को देख लेते हैं क्या कुछ सिनेरियो चल रहा है। तो यहीं से रिजेक्शन तो आ रहा है गाइस, ठीक है। तो ऑर्डर हम प्लेस कर देते हैं। अब लेट्स सी, एसएल छोटा सा रखेंगे गाइस कल की तरह, ठीक है। चलो तो ऑर्डर हमने प्लेस कर दिया गाइस यहाँ पर, ठीक है। तो 51,500 का कॉल हमने यहाँ पर सेल किया है। तो चलो पहले हम यहाँ पर आ, कितना पॉइंट बन रहा है, 13 पॉइंट का हम यहाँ पर एसएल देंगे गाइस, ठीक है। चलो 124 में हम इसको प्लेस कर देते हैं। ओके डन। तो कुछ यहाँ पर हमारा जो रिस्क है गाइस ये वाला ट्रेड में कुछ 13 पॉइंट का है। आप 13 पॉइंट का तो अगर लगा लो आप तो कुछ 195 200 के आसपास का हमारा यहाँ पर एसएल है। और जो हमारा टारगेट रहेगा वही वन इस टू टू गाइस, ठीक है। अब या तो यहाँ पर 200 हमारा एसएल जाएगा, अदरवाइज हम यहाँ पर 400 या उससे थोड़ा सा ऊपर हम बुक करने का ट्राई करेंगे। ओके, अब लेट्स सी क्या होता है। अभी अगर देखा जाए तो कुछ 100 रुपीज़ के आसपास चल रहा है एंड थोड़ा सा वॉलेटिलिटी है मार्केट में, ठीक है। इसलिए मैंने गाइस यहाँ पर छोटा सा एसएल दिया। अगर अचानक से हीट हो गया हम दोबारा वहाँ पर ट्रेड प्लेस करेंगे, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पर बड़ा एसएल प्लेस करेंगे और अचानक से हीट है, हीट हो गया तो 40-50 पॉइंट का यहाँ पे एसएल देके कोई सेंस नहीं बनता गाइस, ठीक है। सेंस नहीं बनता इन द सेंस या क्या है कि मेरा जो कैपिटल है वो छोटा है, ठीक है। तो छोटा कैपिटल में हम बड़ा एसएल प्लान करके ट्रेड नहीं ले सकते, ठीक है। अदरवाइज लॉन्ग टर्म में वहाँ पर हम लॉस में आ जाएंगे। सो चलो फिलहाल अभी 200 के आसपास आ चुका है, तो 200 के आसपास आ चुका है तो ये मतलब मान लो हमने जो 13 पॉइंट का एसएल हमने रखा था तो कुछ वन इस टू वन का ऑलरेडी हमने यहाँ पे प्रॉफिट आ गया है गाइस, ठीक है। तो लेट्स सी गाइस 400 के ऊपर अगर थोड़ा सा होल्ड करें तो वहाँ पे हम बुक कर लेंगे, ठीक है। तो ज़्यादातर वेट नहीं करेंगे। अगर देखा जाए तो मार्केट जाना गाइस नीचे ही है, ठीक है, बट ऐसा नहीं कि मैं इसको पूरा 2-3 घंटे होल्ड करूँगा, ठीक है। मेरे को मैं क्योंकि जीरो के लिए प्लान नहीं करता तो कुछ वन इस टू टू जहाँ पे मिल जाता है मैं वहीं से बुक कर लेता हूँ, ठीक है। बाकी उसके बाद मार्केट को जहाँ जाना होगा वो जाएगा। तो लेट्स सी थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। आ, अभी अगर देखा जाए तो एस एल हमारा जो है वो कॉस्ट फ्री है, ठीक है, तो कोई यहाँ पर रिस्क नहीं है। अगर यहाँ पे अगर अच्छा खासा मोमेंटम अभी दिख मतलब दिखा हमें मार्केट में देन सही है, अदरवाइज अगर अचानक से कुछ रिवर्स हो गया तो हम यहाँ पर देखो एस एल जो है कॉस्ट पे हम लगा देते हैं सिस्टम पे गाइस, ठीक है। कॉस्ट पे भी नहीं, थोड़ा बहुत मैं नीचे दे रहा हूँ, ठीक है, तो कुछ पचास साठ रुपये हम प्रॉफिट बुक करेंगे, ओके, क्योंकि मैं कॉस्ट में अगर रखना है तो मैं जीरो पे नहीं रखता, ठीक है। तो चलो गाइस यहाँ पर देखते हैं, अभी कॉस्ट पे रख दिया आसपास, सो लेट्स सी अगर यहाँ से मेरे को ये तो पता है कि मार्केट नीचे ही जाना है, ठीक है, बट क्या हुआ कि भाई अपना एसएल कई बार वो हिट होके फिर नीचे जाता है, क्योंकि आज जब छोटा एक ही लोट पे हम ट्रेड करते हैं जो वॉलेटिलिटी होता है उसको हैंडल करना थोड़ा सा टफ रहता है गाइस, ठीक है, उतना ईजी नहीं रहता जब सिंगल लॉट में आप ट्रेड कर रहे हो और थो, थोड़ा मोटा जो एक वॉलेटिलिटी होता है वो थोड़ा सा आसान नहीं रहता वो हैंडल करना। यही रीजन की वजह से गाइस मैं यहाँ पर ट्रेल नहीं करता, क्योंकि कैपिटल छोटा है, ठीक है। अब यहाँ पर सपोज मान लो चार सौ रुपीज़ देखने के बाद यहाँ पर हम कॉस्ट में यहाँ पर निकल जाएँ, बार बार निकल जाएँ, वही सेम चीज़ अगर बार बार होता रहा तो फिर इशू हो जाएगा, ठीक है। सो लेट्स सी गाइस, फिलहाल अगर देखा जाए तो थ्री हंड्रेड के आसपास आ गया है हमारा जो एस एल है वो कॉस्ट पे है, बट अभी फिलहाल उसको हम क्लोज करके, क्योंकि अभी हमारा जो टारगेट प्रॉफिट है वो उसके आसपास आ चुका है, ठीक है। तो सिस्टम में जो एस एल है उसको हम कैंसिल करके यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कर लेते हैं गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, पूरा उस अभी जो प्राइस चल रहा है उसी के आसपास को हम यहाँ पर एस एल प्लेस कर देंगे, ठीक है। मतलब मेरे को पता है यहाँ पे ये एसएल हिट हो जाएगा, बट हम फिर भी यहीं पे दे रहे हैं, ठीक है। अगर क्योंकि यहीं से ही गिर जाएगा तो अच्छी बात है, अगर नहीं गिरेगा तो हम यहीं से निकल जाएंगे, क्योंकि हमारा जो डिजायर प्रॉफिट था वन इस टू टू यहाँ पे ऑलरेडी आ चुका है। सो यहाँ पर और रिस्क लेना नहीं है। तो चलो प्लेस हमने कर दिया, आई थिंक हिट हो जाएगा यहाँ पे एसएल हमारा। लेट्स सी, फाइव हंड्रेड तो आ चुका है, फाइव से फोर सेवेंटी, फोर एटी फोर, चलो तो एसएल हिट हो चुका है यहाँ पे। और हमने यहाँ पे जो बाइंग पोजीशन है इसको भी कट कर देते हैं। तो ओवरऑल हमने गाइस ये वाला जो ट्रेड में फोर सिक्सटी फोर रुपीज़ का यहाँ पे जनरेट किया प्रॉफिट, जिसपे हमें तेरह पॉइंट का एसएल था गाइस हमारा, ठीक है। वो रिवार्ड हमें अच्छा खासा यहाँ पे तीस पॉइंट के आसपास का हमने मिल गया, ठीक है। तो वन इशू टू का हमारा हमारा यहाँ पे जनरेट हो चुका है गाइस, ठीक है। वन हंड्रेड इलेवन रुपीज़ में हमने इसको बेचा था और नाइन्टी रुपीज़ में हमने इसको खरीद लिया गाइस, ठीक है, सॉरी एटी, एटी रुपीज़ पे। तो चलो गाइस इसके बाद गाइस मैंने यहाँ पे और एक ट्रेड लिया था गाइस, ठीक है, एक छोटा सा बाइंग पोजीशन मैंने बनाया था पुट ऑप्शन में। तो इस पर मैं छोटा छोटा मोटा एक स्कैल्पिंग करूंगा और उस पर हम यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लेंगे, क्योंकि गाइस मैं बाइंग बाइंग में ज़्यादातर कंफर्टेबल नहीं हूँ अभी फिलहाल। सो छोटा सा कुछ आएगा वहीं पे हम बुक कर लेंगे और आज का डे हम यहाँ पे यहीं पे एंड कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे वो मार्केट और भी गिर सकता है, बट हमें रिस्क नहीं लेना है। चलो कुछ टू हंड्रेड के आसपास यहाँ पे आ चुका है, यहीं पे हम गाइस क्लोज कर देते हैं। लेट्स सी गाइस, तो कुछ टू थर्टी टू के आसपास हमें प्रॉफिट आ चुका है गाइस, ठीक है। तो ओवरऑल जो हमारा है सिक्स नाइन्टी सिक्स का प्रॉफिट आ चुका है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then, tata, bye bye, hope you have an amazing day, bye bye.